जिला की सीआईए कालांवाली पुलिस ने पुलिस अधीक्षक भूपेंद्र सिंह के कुशल नेतृत्व में कार्य करते हुए अपराधियों के खिलाफ चलाए जा रहे विशेष अभियान के तहत CIA in charge sub inspector Rajpal व CIA in charge sub inspector Pradeep Kumar की संयुक्त टीम ने गांव दादू में जगराज उर्फ गाजी व गांव फग्गू में महिला हरप्रीत कौर को गोली मारकर एरिया में दहशत फैलाने वाले सनकी व उसके एक साथी को काबू करने में बड़ी सफलता हासिल की है। पकड़े गए आरोपी की पहचान संतोख सिंह उर्फ सोनू पुत्र नाजर सिंह वासी मलड़ी व सुखदीप सिंह उर्फ खुशी पुत्र सुखदेव सिंह वासी फग्गू के रूप में हुई है। बता दें कि गांव दादू में जगराज उर्फ गाजी को कुछ बदमाशों ने रुपए के लेन देन को लेकर गोली मार दी थी, जिस पर गाजी के पुत्र के बयान पर पांच नामजद व्यक्तियों के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था। बीते दिनांक 6 मई को संतोख सिंह वासी मलड़ी ने अपने ही एक साथी अजैब सिंह वासी फग्गू की पत्नी हरप्रीत कौर को गोली मारकर घायल कर दिया। इसके बाद आरोपी संतोख सिंह ने सोशल मीडिया पर लाइव आकर एक वीडियो पोस्ट करके दोनों जगह गोली मारने की वारदात कबूली और एरिया में चिट्टा बेचने वालों को गोली मारने की बात कही। हालांकि आरोपी खुद चिट्टे तस्करी करता है और चिट्टा पीने का आदी है। लगातार दो जगहों पर गोली चलाने के कारण पुलिस अधीक्षक महोदय सिरसा ने मामले की गंभीरता को समझते हुए तुरंत सीआईए कालांवाली व सीआईए सिरसा पुलिस की एक विशेष संयुक्त टीम का गठन किया। संयुक्त टीम ने लगातार पंजाब क्षेत्र व सिरसा एरिया में दबिश दी, लेकिन आरोपी का कुछ पता नहीं चला। कल दिनांक 6 मई को सीआईए कालांवाली इंचार्ज रामपाल को खुफिया सूचना मिली थी कि आरोपी संतोख सिंह किसी वारदात के इरादे से कालांवाली की तरफ आ रहा है। संयुक्त टीम ने तुरंत कार्रवाई करते हुए रोड़ी फाटक के पास जाल बिछाया। थोड़ी देर बाद रोड़ी की तरफ से सफेद गाड़ी आती दिखाई दी, जो सामने सीआईए की नाकेबंदी देखकर आरोपी ने भागने की कोशिश की, लेकिन सीआईए टीम ने तत्परता से काम करते हुए आरोपी को गाड़ी से काबू कर लिया। आरोपी की निशानदेही पर आज दिनांक 7 मई को साथी आरोपी खुशदीप उर्फ खुशी वासी फग्गू को अनाज मंडी फग्गू के पास से काबू कर लिया। आरोपियों को आज अदालत में पेश कर तीन दिन की रिमांड हासिल की गई है। रिमांड के दौरान आरोपी संतोख से वारदात में उपयुक्त पिस्टल बरामद की जाएगी व साथी आरोपियों को गिरफ्तार भी किया जाएगा।